फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस Photoshop के tutorial में हम लोग सीखेंगे किसी भी लो रिजोल्यूशन photo को अगर आप एनलार्ज करना चाहते हैं, यानी उसे हाई क्वालिटी image में बदलना चाहते हैं, उसका एक बहुत ही यूनिक तरीका बताने जा रहा हूं जो आज तक हमने नहीं बताया है। इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी image ज़रूर अच्छी हो जाएगी। कैसे यूज़ करना है देखिए, बहुत ही आसान तरीका है। अभी ये 400% पर है तो ये image इतनी ख़राब हो रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर 400% पर है। कंट्रोल 1 से 100% पर अगर मैं करता हूं तो देखिए क्या होता है। ये देखिए बहुत ही छोटी तस्वीर है, इसको मैं बड़ा करके दिखाता हूं। आपको एक सिंपल ट्रिक अपनाना है। आप यहां image में जाएंगे, image में जाने के बाद image साइज और यहाँ पर आपको सबसे पहले रेजोल्यूशन बढ़ा देना है 300% और उसके बाद यहाँ हाइट भी आप बढ़ा दीजिए। अभी 938 है, इसको आप 2000 3000 तक बढ़ा दीजिए, कम से कम मैं 3000 ज़रूर करूँगा। अब उसके बाद यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट ट्रिक आपको अपनाना है, वो है यहाँ बाई क्यूबिक ऑटोमेटिक, इसको चेंज करके आप सेलेक्ट करेंगे बेस्ट फॉर एनलार्जमेंट। क्योंकि हम लोग इसे इनलार्ज कर रहे हैं इसलिए सबसे अच्छा ऑप्शन यही माना जाता है। आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप यहाँ से ओके कर लीजिए। अब आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो गई है। अगर आप चाहें तो इसी photo में एक दो चीज़ें और ऐड करके इसको और बेहतर बना सकते हैं। वो ये है कि आप यहाँ फिल्टर में जाइए और यहाँ नॉइज़ को थोड़ा सा रिड्यूस कर लीजिए और दूसरा आप शार्पन में जा कर के यहाँ पर स्मार्ट शार्पन ऐड कर लीजिए। ये दो चीज़ें अगर आप कर लेंगे तो आपकी यही तस्वीर और भी बेहतर हो जाएगी। तो I think इस tutorial से आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आप चाहते हैं Photoshop को अच्छे से सीखना, डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप मेरे प्रीमियम क्लास online पर ज़रूर ज्वाइन कीजिए। इससे आपको एक एक चीज़ें काफ़ी डिटेल्स में मिल जाएगी। अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें मुझे कॉल कर सकते हैं। किसी तरह का कुछ कन्फ्यूज़न है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसका सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आऊँगा। और फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर कर दिया करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.